जो 6 रबी क्रॉप्स हैं, उन 6 रबी क्रॉप्स का आप पहला कॉलम देखेंगे, ये उसकी कॉस्ट आएगी इस साल के रबी सीजन में as per the projections of CACP। उसके आधार पे जो सेकंड कॉलम है वो है पिछले साल का MSP। उसके आधार पे इस साल का जो MSP है वो आपके सामने रखा गया है थर्ड कॉलम में, और एक्चुअली देखो तो फोर्थ कॉलम में MSP for रबी, ये वाला कॉलम, ये वाला कॉलम, इस कॉलम में आपको रबी की MSP दी गई है और सिग्निफिकेंट इंक्रीज है। हम देखेंगे अगर वीट है, गेहूं के लिए 150 रुपये बढ़ाया गया है, बार्ले यानी जौ के लिए 130 रुपये बढ़ाया गया है, ग्राम यानी चने के लिए 210 रुपये बढ़ाया गया है, मसूर के लिए 275 रुपीज़ बढ़ाया गया है और सरसों के लिए 300 रुपये की बढ़ोतरी की गई है और सैफ्लावर यानी कुसुम उसके लिए 140 रुपीज़ की बढ़ोतरी की गई है। मैं आप सबका ध्यान विशेषकर इस फोर्थ कॉलम, लास्ट कॉलम की तरफ ध्यान देना चाहूँगा। इस कॉलम पे आप सब जरूर ध्यान दें, एक एक आइटम पे जो कॉस्ट है, कॉस्ट से कितना ज़्यादा MSP है वो इस कॉलम में क्लियरली दिखाया गया है। जो कई बार नैरेटिव की और फेक नैरेटिव की लड़ाई लड़ना चाहते हैं, उनके सामने ये सच के आंकड़े अगर परोसोगे तो कई बातें अपने आप में स्पष्ट हो जाएगी। गेहूं में कॉस्ट से 105 गुना 5%, 105%, 100% यानी कॉस्ट का प्रैक्टिकली डबल। आप देखो गेहूं की कॉस्ट है, प्रोजेक्टेड कॉस्ट है 1182, 1182 और MSP कितनी है 2425, यानी प्रैक्टिकली डबल, राइट। 105% ज्यादा है, हिसाब से कितनी होनी चाहिए 50%, कितनी यहाँ पे है 105%। It should be normally 50% more than the cost, but in this case this is 105% more, which means it is practically double of the cost. Same is the case with barley, gram, lentil, mustard and safflower. 60% more in case of barley, 60% more in case of grams, 89% more in case of lentils, masoor, and 98% more in case of mustard, 50% more in case of safflower.
So this is the real welfare of farmers, and that is why we have seen across the country huge support for government's policies among the farming communities. And that is visible multiple events, multiple changes, multiple things which have happened in the past. हर बार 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 यही दिखाई देता है कि किसानों की ज़िंदगी में जो एक मेजर ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज आया है, उसके कारण उनका गवर्नमेंट के प्रति हमेशा एक सद्भावना है, एक गुड फीलिंग है। मैं आपको अगर इसको कंपैरिजन कराना चाहूँगा एक बार, 2014-15 में जो एमएसपी थी उसके कंपैरिजन में आप देखो, ये 2014-15 की एमएसपी है। चेयर को हटा दें। 2014-15 की एमएसपी है ये। अगर इसके कंपैरिजन में आप देखोगे तो ये आज की एमएसपी, ये लास्ट कॉलम में कितने गुने हैं, how many times is the MSP increased. तो जो बार बार एक फेक नैरेटिव चलाने की कोशिश करते हैं लोग, उनके सामने आप लोग ये जरूर प्रेजेंट करो। गेहूं में हो, बारले में हो, ग्राम में हो, चने में हो, मसूर में हो, सरसों में हो या कुसुम में हो, करीब करीब सभी में प्रैक्टिकली 2 गुने के बराबर एवरेज डबल हो गई है एमएसपी इन 10 वर्षों में। It's a very big contribution to the farmers income. और अगर मैं अमाउंट परचेज्ड का फिगर आपके सामने रखूं, एमएसपी पे कितना amount, value of the crop purchased, value of the produce purchased at MSP 2004 से 2014 के बीच में, 2004 और 2014 के जो 10 साल थे उसमें 7,41,000 करोड़ रुपीस परचेज किया गया था एमएसपी पे। और 2014 से 2024 का जो 10 साल का पीरियड है, कॉरस्पॉन्डिंग पीरियड है जो, इन that period MSP पर 20,64,000 करोड़ रुपए की वैल्यू का क्रॉप खरीदा गया है। I am repeating, in the period 2004 to 14, total 22 crops which were purchased at MSP, the procurement value was 7,41,000 crore, 7,41,000 crore, 741000 crores. And in the period 2014 to 2024, The procurement value at MSP is 20,64,000 crore. See the difference, 7 lakh crore, 20 lakh crore. It's huge, humongous, very big difference. And I was watching some interviews by one of the TV channels जो अभी कुछ दिनों पहले हरियाणा में जाके किसानों के इंटरव्यूज ले रहे थे। One after the other, NDTV channel था शायद या इंडिया टीवी, दोनों में से कोई एक था। तो वो जा रहे, जब किसानों का इंटरव्यू ले रहे थे, किसान बार बार एक ही चीज कह रहे थे कि हमको जो MSP पे मिला है वो अनबिलीवेबल है, वो बहुत अच्छा है, बहुत सेटिस्फाइंग है। और इसीलिए जो सो कॉल्ड <laughs> किसानों के पुरोधा होते हैं, उन लोगों की बात के बजाय किसान आज गवर्नमेंट की इन अच्छी पॉलिसीज को, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की इन अच्छी पॉलिसीज को फॉलो करते हैं। ये आपके सामने बहुत बड़ा एक पहला फैसला रखा गया। दूसरा बड़ा फैसला, काशी में गंगा जी पर एक नया पुल। काशी में आज गंगा जी पे मालवीय ब्रिज बना हुआ है। ये जो ब्रिज आप देख रहे हैं ये है मालवीय ब्रिज। ये पिक्चर लिया गया है, ये वाली साइड काशी है, दूसरी वाली साइड पंडित दीनदयाल उपाध्याय टर्मिनल वाली साइड है। ये आपको लैंडमार्क यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, नमो घाट वाला, दोनों हाथ जोड़े हुए ना, नमो नमो नमस्ते, वो वहां से ये पिक्चर लिया हुआ, राइट। और आप सब जानते ही हैं हमारी संस्कृति में गंगा जी एक ही जगह पे उत्तरोगामी है, इसी जगह पे, यानी river flows from south to north, Ganga river flows from south to north at this place. It's a very unique place, very historical place. और भारत के जो ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क में इसकी इंपॉर्टेंस है, that also is very unique. This is the major chord from east to north and west. East से नॉर्थ और वेस्ट को जोड़ने वाला ये मेजर कॉरिडोर है। मालवीय ब्रिज 137 इयर्स ओल्ड है, बहुत पुराना ब्रिज है, अपनी लाइफ कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन उसको बहुत अच्छी मेंटेनेंस करने के कारण अच्छी कंडीशन में है। लगातार 2 साल पहले मैंने स्वयं इंस्पेक्शन भी किया था इसका, और प्योर एक अच्छी टेक्निकल टीम इसको लगातार इंस्पेक्ट करके मेंटेनेंस करती है। अब इस पे डिसाइड हुआ है कि एक नया ब्रिज बनाए, जिस ब्रिज में नीचे वाले डेक पे 4 रेलवे लाइन होंगी, 1 2 3 4 रेलवे लाइन होगी और ऊपर वाले डेक में 6 लेन का हाईवे होगा। 4 रेलवे लाइन और 6 लेन का हाईवे, ये वर्ल्ड में ट्रांसपोर्ट कैपेसिटी में, ट्रैफिक कैपेसिटी में one of the biggest bridges में काउंट होगा। इसलिए ज़रूरी है कि हमारा एंटायर ईस्ट और नॉर्थ, ईस्ट और वेस्ट, इन दोनों को जोड़ने का ये एक बहुत बड़ा कॉरिडोर है और इस कॉरिडोर पे गंगा जी पर ये ब्रिज अपने आप में बहुत बड़ा एक मेजर लैंडमार्क है, एक मेजर कनेक्टिंग लिंक है। इस ब्रिज को कंस्ट्रक्ट करने में 2642 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट लगेगा, 2642 करोड़, करीब 4 साल का टाइम लगेगा। बहुत ही कॉम्प्लेक्स ब्रिज है। इस ब्रिज की अगर आप फाउंडेशन समझो तो ये आप पूरा जो मंच देख रहे हो ना, ये जितना मंच देख रहे हो, इस मंच से ये फर्स्ट रो आप दिखाई दे रही है, इतना एरिया और जोड़ दो, उतना उतना एक एक पिलर का फाउंडेशन है। और फाउंडेशन नदी के सरफेस से करीब 120 फुट नीचे गहरा जाएगा, 100 फुट से ज्यादा गहरा। 100 फुट का मतलब हो गया करीब करीब आपके 3 मंजिल की बिल्डिंग, 3 से ज्यादा मंजिल की बिल्डिंग, उतना गहरा तो उसका फाउंडेशन, फिर उसके ऊपर पिलर्स, उसके बाद में ब्रिज, और एक आइकॉनिक स्ट्रक्चर बनेगा। ये उसकी लोकेशन दिखाई गई है कहाँ पे बन रहा है, और ये भी लोकेशन दिखाई गई है। एग्जिस्टिंग ब्रिज उसके राइट हैंड साइड वाले डायरेक्शन में यहाँ पे बनेगा, और इसकी ये उसका विजुअलाइजेशन है पिक्चर का। एक आइकॉनिक ब्रिज बनेगा, मल्टीपल आर्चेज इसमें रहेंगे और ये आर्चेज अपने आप में उस एरिया के लैंडस्केप को, काशी के लैंडस्केप को, काशी के पूरे स्काईलाइन को डिफाइन करने वाले आर्चेज ये सब होंगे। बड़ा ब्रिज है, अगले 150 साल के लिए समझो 150 इयर्स के लिए इसको डिजाइन किया जा रहा है, 150 इयर्स के लिए इसको डिजाइन किया जा रहा है। और 100 साल आगे तक हमारा ट्रैफिक कितना होगा रेलवे और रोड दोनों का मिला के, उस हिसाब से इस ब्रिज को बनाया गया है। Highway, waterway, railway, geotechnical investigation के लिए, बेथीमेट्री इन्वेस्टिगेशन के लिए, इन सब चीज़ों का 2 साल में डिटेल्ड स्टडी होके इसकी डीपीआर बनी है। और ये अपने आप में भारत का सबसे बड़ा ट्रैफिक के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बड़ा ब्रिज बनेगा। लेंथ के पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरे ब्रिजेस हैं, बोगीबील 4 किलोमीटर का है, ये 1 किलोमीटर से थोड़ा ऊपर है, लेकिन ट्रैफिक इसमें मैक्सिमम आएगा क्योंकि 4 रेलवे लाइन है और 6 लेन का हाईवे है।
ये ब्रिज का मैं आपको ये फाउंडेशन की बात जो बता रहा था ना, ये वाली जो फाउंडेशंस हैं ये सरफेस से 120 फुट के आसपास अंदर गहरी जाएगी। नदी का जो सरफेस है, तट है जो उसकी मिट्टी का जहाँ पे, वहाँ से उसके भी 120 फुट नीचे, और बहुत बड़ी साइज के पिलर्स हैं। अच्छा ब्रिज बहुत बड़ा बनेगा। ये नीचे रेलवे लाइंस रहेंगी और ऊपर वाले डेक में हाईवे रहेगा। अगर हम क्रॉस सेक्शन देखें इसको तो करीब इस तरह से आएगा। ये 4, 1, 2, 3 और 4, ये आगे रेलवे लाइंस और ऊपर 3 लेन हाईवे इधर, 3 लेन इधर, यानी टोटल 6 लेन्स का हाईवे। इस तरह से इसका डिजाइन है। यूनिक डिजाइन है, कॉम्प्लेक्स डिजाइन है और बहुत मेहनत लगेगी इसमें। साथ ही साथ दोस्तों एक और चीज मैं आपको बताना चाहूँगा कि देश भर में ब्रिजेस, टनल्स, इसकी जो कैपेबिलिटी है, इसकी जो टेक्निकल कैपेबिलिटी है वो बढ़ाने के लिए गति शक्ति विश्वविद्यालय आपने सबने जाना ही है, बड़ौदा में जो एक ट्रांसपोर्ट फोकस्ड यूनिवर्सिटी बनी है, उसमें स्पेशल प्रोग्राम्स चालू किए गए हैं, जिसमें केंद्र सरकार के डिपार्टमेंट्स जैसे हाईवे डिपार्टमेंट है, पावर डिपार्टमेंट है, वाटरवेज डिपार्टमेंट है, रेलवे ऑफकोर्स है ही। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट्स के जो PWDs और ब्रिज कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन है, वहाँ पे जो इंजीनियर्स काम करते हैं उनके टेक्निकल नॉलेज को, स्किल्स को, डिज़ाइन कैपेबिलिटीज़ को और बढ़ाने के लिए स्पेशल प्रोग्राम्स बनाए गए गति शक्ति विश्वविद्यालय में, जो कि अभी आगामी नवंबर से चालू होंगे। दो तरह के प्रोग्राम्स होंगे, एक तो शॉर्ट ड्यूरेशन प्रोग्राम्स होंगे जो कि मोर और लेस रिफ्रेशर कोर्स की तरह होंगे, और दूसरे होंगे यंग इंजीनियर्स के लिए मास्टर्स प्रोग्राम या मिड सर्विस में काम करने वाले इंजीनियर्स के लिए MTech in bridge and tunnel, MTech in bridge and tunnel structures design, उस सब के, तो वो भी चालू किए गए। टनलिंग में और ब्रिज मेकिंग में, कंस्ट्रक्शन में इन पिछले कुछ वर्षों में नए रिकॉर्ड स्थापित हुए हैं। लास्ट ईयर रेलवे अलोन करीब 88 किलोमीटर की टनलिंग हुई है, 88 kilometre, which is huge, world में हाईएस्ट है आज की तारीख में। तो वो एक नया एक पैरामीटर बनता जा रहा है, नया लैंडमार्क बनता जा रहा है। तो साथ ही साथ हमारे सबके स्किल बढ़े। मैं साथियों तीसरे बड़े फैसले पे आ रहा हूँ। हमारे केंद्र सरकार के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उन सबको बधाई। आज कैबिनेट ने डीए और पेंशनर्स के लिए डीएनएस रिलीफ इसको 3% बढ़ाया है और टोटल 9,448 करोड़ एनुअली, 9,448 करोड़ एनुअली हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ के पे चेक में ऐड होगा। बहुत बधाई सबको। इसका कैलकुलेशन वगैरह सब स्टैंडर्ड एक फॉर्मूला से होता है, All India Consumer Price Index for Industrial Workers, उसके हिसाब से इसका कैलकुलेशन होता है। तो दिवाली से पहले सभी केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों को हार्दिक अभिनंदन और बधाई, और सभी साथियों को भी आज उपस्थित आप हुए, आप सबको धन्यवाद। और मैं अब प्रश्न लूंगा।
Thank you, sir. So now floor is open for question. Okay, starting with Shishir because he has started first. Okay, give him. हाँ, इनको शिशिर को पहले, इनको एक कृष्ण मोहन एक मिनट रुक जाइए, शिशिर को इनको दीजिए, 2 मिनट रुक जाइए।
Sir, good afternoon, sir. Shishir from Hindu Business Line. Sir, I have two questions. One about the DA/DR. And under the sixth Pay Commission, there was a provision to merge DA when it is exceeding 50%. So it's a long demand. Now it has exceeded 50%. I believe it is 55% now. If I'm wrong, please correct me, sir. So is there any proposal to merge if it is exceeding 50%? Number one, sir. And if I talk about the, and my second question is about this bridge in Kashi. Will the route be the same like what we have from the Prayag, from the Mughalsarai to Varanasi? Will it will be same, sir?
इसका नाम चेंज होके दीनदयाल उपाध्याय हो चुका है,
हाँ सर, वो सर नाम अभी भी मुगलसराय चढ़ा हुआ है सर, माफी चाहूंगा मैं।
थोड़ा थोड़ा चेंज कर लो।
ठीक है सर।
पहले प्रश्न का जवाब मैं आपको और जानकारी लेके दे पाऊंगा।
एक्सपेंडिचर से है सर, एक्सपेंडिचर से।
एक्सपेंडिचर से आए आप, इस पे जवाब देना चाहिए? आए नहीं ना। ये फैसला अभी डिस्कशन में होगा, मेरी जानकारी में नहीं अभी। लेकिन आपका जो दूसरा वाला पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ब्रिज का लोकेशन आप देखो, एग्जिस्टिंग ब्रिज इसके ये वाला है, ये मालवीय ब्रिज है, राइट, आगे जो दिख रहा है, इसके बिल्कुल पैरेलल नया ब्रिज बन रहा है। So the route will remain the same, but क्या ध्यान रखा गया है जो इस वाले में आपको दिखाई देगा। बेसिकली आप देखो गंगा जी के पास में जो एरिया है वो काफ़ी एक शैलो फ्लैट बेड जैसा है, और जब गंगा जी में पानी ज़्यादा आता है तब इसमें पानी स्प्रेड आउट होके एरियाज में जाता है। तो उसमें क्या होता था कि traffic used to get disrupted. So what we have designed in this is about a 15 kilometer stretch in which both sides of the bridge we continue the higher level of bridge, higher level of construction, and take it about 11 kilometers on the Prayagraj side, and then make a rail flyover. जो पुराना वाला रेलवे लाइन है उसके ऊपर से फ्लाईओवर लेके then we give the connection. आप माइंड में पिक्चर बना लिए होंगे इसका। इस वाले में क्लियर दिखता है क्या?
दूसरी वाली साइड दिखेगा। इस वाली साइड तो करीब करीब स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आगे जो टर्न लिया ना उसमें टर्न लेके फिर वापस ऐसे आता है, तो वो अच्छा एक कंस्ट्रक्ट है, इससे हमारी रोबस्टनेस बढ़ेगी और बाढ़ वगैरह के टाइम में भी कोई ट्रैफिक का डिसरप्शन नहीं होगा।
Krishna Mohan ji, आप आपके पास अपना परिचय दे दें।
मेरा सवाल जो आपने MSP बढ़ाया उसी से थोड़ा सा है, लेकिन थोड़ा सा पब्लिक इंटरेस्ट में हट के है वो। उसका आपने जो गेहूं का वीट का आपने MSP है करीब 2425 रुपये रखा है, परफेक्ट सर। बट जो लोगों को परेशानी आती है, मैं भी एक किसान का बेटा हूँ, लेकिन लोगों को परेशानी ये आती है कि MSP पे सरकार खरीदती गेहूं है 2425 रुपये किलो, बट मार्केट में जो फ्लोर है आटा वो 30 रुपये 35 रुपये से कम कहीं नहीं जाता। Where this money goes? This money goes क्योंकि it needs to be checked, क्योंकि अल्टीमेटली जो एंड प्रोडक्ट जो कंज्यूमर है वो we are the consumer. तो सरकार अगर उनको 2425 रुपये देती है तो हमसे अगर 30 रुपये लिया जाता है आटे का 1 किलो का कीमत लिया जाता है, तो ये कैसे चेक होगा? इसके लिए सरकार कोई मैकेनिज्म बनाएगी आगे आने वाले समय में?
अच्छा पॉइंट है। नेक्स्ट।
अच्छा, next 124।
Hi sir, I'm Piyush from India Today Aaj Tak. My question is regarding the MSP. We have seen as to how in various cabinets the government has been announcing some measures for farmers, but there are still farmers who are sitting there at the border areas. In fact, one of them said that they wanted to create a narrative for the Congress party, but Congress failed to form the government. What do you have to say to these farmers who are sitting there at the Punjab-Haryana borders?
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार किसानों के प्रति संकल्पबद्ध है, किसानों के, अन्नदाताओं के वेलफेयर के प्रति, उनकी इनकम, उनकी जीवन स्तर, उनके टेक्नोलॉजिकल स्तर सबको बढ़ाने के लिए संकल्पबद्ध है। और 10 साल का रिकॉर्ड सामने है, थर्ड टर्म में जो फैसले लिए वो सबके सामने है, उन सबको देखें, देख के निर्णय करें।
हाँ, 4 लक्ष्मण।
सर, मैं लक्ष्मण CNBC आवाज़ से। मेरा सवाल MSP को लेकर के है। वीट में वैसे 105% की बढ़ोतरी आपने दिखाई है जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, लेकिन पिछले साल से तुलना करें तो सेम इंक्रीज हुआ है। 150 पिछले साल भी हुआ था, इस साल भी 150 हो रहा है, क्योंकि वीट सबसे ज़्यादा लगभग लोग उगाने की कोशिश करते हैं, तो उसके पीछे क्या वजह है? और दूसरा, MSP का बढ़ाना या फिर DA का बढ़ाना ऐसे समय में जब दो राज्यों में विधानसभा चुनाव की घोषणा हो गई हो, तो क्या इस पर चुनाव आयोग से कोई चर्चा हुई पहले?
चुनावों से इसका कोई संबंध नहीं है। MSP रबी सीजन की रबी सीजन में बढ़ाई जाती है, अनाउंस की जाती है, और DA हमेशा दिवाली और दशहरा के आसपास हमेशा बढ़ाया जाता है, उसका चुनाव की कोई संबंध नहीं है। 105% कॉस्ट से ज़्यादा वो बड़ा फैक्टर है, आप उस फैक्टर को देखिए, ये आपकी कॉस्ट है। पैरामीटर क्या डिसाइड हुआ कि इस कॉस्ट के कंपैरिजन में MSP कितनी है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उस इंपॉर्टेंट फैक्टर को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार एक फेक नैरेटिव बनाने की भी कोशिश होती है कि क्या 50% एक्चुअल में दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो। अभी आपके सामने एकदम आंकड़े हैं, 1182 कॉस्ट आ रही है, 2425 आपका MSP है, यानी करीब करीब डबल, 50% से भी ज़्यादा, 105%। हर एक में। इसीलिए मैंने आप सबसे ये रिक्वेस्ट किया था कि ये लास्ट वाला कॉलम जरूर देखें, इसीलिए इसको हाईलाइट भी किया येलो में। इस कॉलम को जरूर देखें और आपके पास में जो PDF आएगा उसको भी स्टडी करें। इस लास्ट कॉलम में एकदम क्लियरली बताया गया है कि कॉस्ट से कितनी ज़्यादा है आज MSP, यानी 50% ज़्यादा होनी चाहिए ना, वही फैक्टर यहाँ पे क्लियरली डेमोन्स्ट्रेटेड है।
76.
पिछले साल के मुकाबले ईयर ऑन ईयर में अगर आप कॉस्ट का भी ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो आपको करेक्ट एनालिसिस, आप तो CNBC आवाज़ से हैं, आप तो जानते हैं फाइनेंशियल कैलकुलेशंस, तो लास्ट ईयर की कॉस्ट इस साल की कॉस्ट देखो, फिर उससे कंपैरिजन करिए।
So this is Deepshikha from the Economic Times.
Here, Deepshikha is here.
Two questions. The rail bridge, is it being made on the EPC mode or PPP? If you could just explain. And in the MSP increase, what would be the impact on inflation? Has there been any assessment done on that?
Both are very good questions. The first one is basically this bridge is, as you see in this picture, it's a very integral part of the entire railway network, right? Oh, I'm so glad I can show it now. जो आपने question पूछा था ना, I can show it to you now. आप प्रयागराज वाली साइड अगर देखोगे, इस तरफ वाली, कंप्लीट एक डायरेक्शन एग्जिस्टिंग लाइन से काफी एक दूर जाके फिर बाद में इसके साथ कनेक्ट किया हुआ है, ये पूरी पूरी line. So what I was telling you is कि इस पूरे रेलवे नेटवर्क में, because it is a very integral part of the network, इसको रेलवे के कंस्ट्रक्शन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो रेलवे की ट्रेडिशनल वे ऑफ कंस्ट्रक्शन है उसी में किया जाएगा। दूसरा, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है ये प्रोजेक्ट, जो कॉम्प्लेक्सिटी मैं अभी समझा रहा था इसकी, it's a very complex project. इस कॉम्प्लेक्सिटी के प्रोजेक्ट के लिए जो रेलवे के बहुत ही एक्सपीरियंस्ड इंजीनियर्स हैं उन्हीं के द्वारा करे तो अच्छा है। Regarding the point on inflation, CACP does take into account all the potential factors which should be considered while recommending a MSP number. So they have considered the factors, including the impact on inflation.
107.
Sir, Tarun from Zee Business. एक सवाल दीपशिखा मैम ने पूछ लिया। सर, एक जो मार्जिनल फार्मर्स होते हैं उनकी शिकायत रहती है कि एमएसपी तो अनाउंस हो जाती है लेकिन एमएसपी पे प्रोक्योरमेंट नहीं हो पाता है। तो सर, इसको कैसे, इस पे सरकार का कोई यदि प्लान, यदि उस पे
आपका पॉइंट देखो, इसको आप समझो, MSP is basically creating a minimum support price.
काम।
If the market price is below this, obviously farmers are willing to sell at MSP. If the market price is above this, then they would like to sell in the market, correct? So that's the way it is structured. So in a sense, it is a safety net for the farmers.
आप क्वेश्चन लीजिए mister Singh.
Ashwini जी, सरकार हम लोग लगातार देख रहे हैं कि एमएसपी लगातार बढ़ाया जाता है सरकार द्वारा और रकबा भी बढ़ाने की कोशिश की जा रही है कृषि मंत्रालय द्वारा, उसके लिए बहुत से प्रोत्साहन भी होते हैं। लेकिन आपको भी परेशानी होती होगी, हमें भी होती है, जब दाल खरीदने जाते हैं तो दाल का रेट नहीं बढ़ पा रहा है, एमएसपी बढ़ाया जा रहा है, रकबा बढ़ रहा है, लेकिन रेट क्यों नहीं कम हो रहा है दाल का और तेल का, चाहे वो कोई भी तेल।
आप पिछली कैबिनेट ब्रीफिंग में थे? नहीं थे, उससे पिछली वाली में थे? थे ना? तो आपने देखा होगा एक मिशन लॉन्च किया है ऑयल सीड्स का, और दूसरा उससे पहले दाल के ऊपर बड़ा एक फोकस करके बनाया गया है। प्रोडक्शन हमें बढ़ाना ही पड़ेगा, दोनों का प्रोडक्शन बढ़ाने से ही आत्मनिर्भर बन पाएंगे, because we are 140 crore people, so we have to increase the production. तो बहुत बड़ा फोकस है टेक्नोलॉजी को यूज करके, एग्रीएज को यूज करके, इस तरह के फाइनेंशियल इंसेंटिव्स को लगा के, इन सब को मिला के प्रोडक्शन बढ़ाएं। तो जो डिमांड और सप्लाई का फैक्टर है वो बैलेंस आएगा प्रोडक्शन बढ़ने से।
62,
Yeah. Sir, Prakash Preyadarshi from ET Now. Has the cabinet also approved the Coastal Shipping Bill 2024?
Cabinet ने जो जो अप्रूव किया है सब आपके सामने पेश है।
50,
Hi, sir. I'm Tvesh from Economic Times. I sorry I came a bit late, sir, but is there a timeline for when will this Gangaji bridge be completed?
4 years.
I think
And thank you for using Ganga ji.
71.
हम लोग अपने कल्चर पे रिस्पेक्ट करना, कल्चर को सम्मान देना सीखें, कितना अच्छा लगे ना।
Hi, sir. Sapna here from... Hi, sir.
Yes.
Sapna here from CNBC TV 18. Just in addition to the inflation question, the recent CPI numbers, including food inflation, is very much on the higher side, around 36% rise in the vegetable prices, et cetera, et cetera. So under these circumstances, I mean, of course, CACP and all of that, CPI is calculated well into the MSP and all of that. But could you give us a kind of a brief idea as to how inflationary is the MSP policy generally? Because it's a tough call for the government. You have farmers on one side, but you also have to look out for the other.
No, I'll take this question head on.
Sir.
See, the current inflation reading that we have seen, I'm not at this point of time, this is cabinet briefing, this is not supposed to be a press conference.
Thank you, sir.
From what we have understood from RBI, it's a very seasonal blip, because before that we have seen a very sustained inflation print below 4%. So there is a very clear sense of moderation in inflation. As far as MSP is concerned, as I explained earlier, the whole idea is to give a kind of minimum support, in a sense, a safety net for the farmers. That's where the two different objectives are properly balanced. And the CACP, when it recommends a price, they look at all the factors, including inflation.
10 number. Last two questions we are taking now.
Arun Kumar Das, sir.
Yes.
Sir, you have said rupees 638 crore will be saved on the railroad bridge. Sir, any idea how many trains and cars will pass per day on that, expected to pass on that bridge?
Very good question. About 24 million tons of extra cargo will pass on this bridge, and the diesel saved is of the order of about 8 crore liters. 8 crore liters diesel will be saved because of this traffic. Tonnage mein finally aa jata hai, right? Everything gets converted into tonnage. So that's how the 638 crore rupees on the account of diesel saved will be calculated.
16.
Sir, आपने 2014-2015 के जो फिगर दिए थे, Sanjay Sharma, India news channel से।
अपना परिचय भी दे दें please.
सर, आपने 2014 से 2015 और 2024-25 के जो फिगर दिए, उसमें ऐसा लगता है कि ऑलमोस्ट डबल तो हो गए, लेकिन सर उस समय 14-15 की महंगाई दर और अभी की महंगाई दर, तो आपको लगता है किसानों को उतना फायदा मिला या उनकी इनकम वाकई दुगनी हुई है?
ये MSP के दुगने होने की बात है। इनकम दुगने होने में और भी कई सारे फैक्टर्स है, value addition, technology, production, productivity increase हो रही है, उन सब में बहुत सारे फैक्टर्स हैं। और मध्य प्रदेश में चुनावों के दौरान मैं कई एरियाज में घूमा था and I had actually interacted with the farmers. उनकी लाइफ में एक सिग्निफिकेंट सस्टेन्ड इम्प्रूवमेंट आया है। उड़ीसा में भी, उड़ीसा में ज़्यादा इतना नहीं गया था, लेकिन अभी महाराष्ट्र में भी कई जगह जाना हो रहा है, तो वहाँ भी मेरा पर्सनल है और आप सब भी, आप सबके तो फील्ड में सभी जगह साथी हैं, तो आप सब भी फील्ड से एक्चुअल इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं। If you actually ask the farmers, they do say that yes, there is a significant improvement.
एक लास्ट क्वेश्चन ले लें सर।
Last.
ठीक, 273।
सर मधुरेंद्र, मैं न्यूज़ नेशन से। सर, जो तमाम प्रोडक्ट्स हैं रबी के, उनके दामों में काफ़ी बढ़ोतरी की गई है और ये हर साल की भी जाती है, लेकिन किसानों की एक चिंता राज्यवार देखी जाती है कि जो प्रोक्योरमेंट है वो समान नहीं है सभी राज्यों में, जिसके चलते देखा जाता है कि कुछ राज्यों के किसानों को ज़्यादा लाभ होता है, लेकिन कई ऐसे राज्य हैं जिनके किसानों को वो लाभ नहीं पहुंच पाता है। तो क्या प्रोक्योरमेंट को लेकर कोई पॉलिसी सरकार चेंज कर रही है ताकि जो प्रोक्योरमेंट है उसमें एक समानता लाई जा सके और लाभ जो है वो किसानों तक समान रूप से पहुंचे? एक मेरा दूसरा सवाल भी छोटा सा है, क्योंकि बहुत चर्चा इन्फ्लेशन को लेकर हुई, बढ़ती महंगाई को लेकर हुई। भारत ब्रांड के नाम से दाल और तमाम तरह के जो सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स हैं वो सरकार ने लॉन्च किए थे, चाहे चावल हो, आटा हो, दाल हो, ताकि इन्फ्लेशन की मार लोगों पर कम पड़े। तो चूंकि खुशखबरी दी गई है किसानों के लिए भी और आपने दी है खासतौर पे सरकारी कर्मचारियों के लिए भी, तो क्या आम लोगों के राहत के लिए भी कोई खुशखबरी सरकार लेकर आने वाली है?
<laughs> पहली बात तो आपने जो प्रश्न पूछा राज्यों का, ये बात आपकी सही है कि सभी राज्यों को सामूहिक जिम्मेदारी लेनी चाहिए किसानों के वेलफेयर की, किसानों के विकास की, किसानों के लिए जो भी प्रयास है उन सब में, जैसा आपने इससे पहले की कैबिनेट ब्रीफिंग्स में देखा, करीब करीब जो भी प्रोग्राम्स बनाए गए, चाहे डिजिटल एग्रीकल्चर मिशन हो, चाहे क्लीन क्रॉप प्रोग्राम हो, सारे के सारे प्रोग्राम्स में फोकस ये है कि राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम करें, राज्य सरकारों के साथ मिलकर उन प्रोग्राम्स को इम्प्लीमेंट करें। और वो ज़रूरी भी है क्योंकि एग्रीकल्चर एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे जो रियलिटी है उसके हिसाब से काम होना चाहिए। तो उसी भावना में प्रोक्योरमेंट में भी सभी राज्य सरकारों को सामूहिक योगदान देना चाहिए। That I agree with you totally. Regarding the, देखो किसानों के लिए ये वेलफेयर ये होने से प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ने से कॉस्ट कम होती है। ओवरऑल जो हमारा डिमांड सप्लाई का जो स्ट्रक्चर है इकोनॉमी का, अपने देश की 140 करोड़ जनसंख्या का, उसके हिसाब से हमको प्रोडक्शन, जैसा मैंने अभी भाई ने पूछा था तब भी मैंने यही कहा कि हमको प्रोडक्शन सिग्निफिकेंटली बढ़ाने की ज़रूरत है। और यही आप पिछले 10 साल में देखो, इसीलिए इतने बड़े बड़े टेक्नोलॉजिकल इनपुट्स, मिशन बनाना, नए तरह के सीड बनाना। अभी हाल ही में माननीय प्रधानमंत्री जी ने नई वैरायटी के सीड लॉन्च किए थे, 108 के आसपास सीड्स, बीज नए लॉन्च किए थे। तो ये सारे के सारे प्रयास उसी दिशा में।
Thank you sir, धन्यवाद आप लोगों का।
Thank you साथियों, दोस्तों।